Khas Haryana देखने वाले भाई सारे दर्शकों ने सोनू बाली की राम राम। आज की वीडियो बहुत ही खास है। जिस तरह का घर तो हमने दिखावांगे वो इंडिया में मेरे हिसाब से तो हमने पहला घर दिखेगा और शायद ही अपना उत्तर भारत में वो पहला मकान है जिसमें एक कट्टा के एक करनी भी सीमेंट की कौन लग रही, एक मुट्ठी भी रेता की नहीं उसका मैं लग रही। भाई पूरा का पूरा मकान में सिवाय जो भारी दीवारां के उसका मैं किसी प्रकार की कोई सीमेंट, रोड़ा, बजरी किसी तरीके का कोई प्रयोग नहीं हो रहा है। और अट्ठाईस सौ गज में मकान है भाई साहब। ऑस्ट्रेलिया में तो हमने जितने मकान दिखे हैं न्यू सोच लो वो ऑस्ट्रेलिया वाला मकान पूरा आ रहा है और बनाया नहीं गया हो, वो प्लांट कराया गया है। तो मकान एक बार दिखा दे भाई, यू मकान जो था हमने दिखने लग रहा है। ये तो हम दूर तक नहीं सोच दोगे यार इस आगे उसका है अगर इसका मैं रोड़ा बजरी रेता लग नहीं रहा हो, लेकिन इन दीवारां तो छोड़ गए, इन दीवारां तो छोड़ गए इसका मैं एक छटांक भी रेता लग रहा है, एक भी कुछ भी नहीं लग रहा है। ये भी बातचीत करांगे इसका ओनर तय कितने रुपये लागे, यू बरसात में चूहा है ना चूहा है, के कुछ है, किस तरह का है। जिस तरह का आप बड़ा हाँ तो हमने दिखा you structure तो हमने फिल्मा में भी देखे होंगे, तला में गाड़ी ही नहीं बाड़े करें, इस तरह का है। यू देखो भाई लोहा के पिलरा पर खड़ा है पूरा पूरा मकान इनका ऊपर। और ये छत है, ये छत भी मैं भी कोई लेंटर लूंटर की कोनी भाई। और यू भाई राष्ट्रपुत्र भगत सिंह, ये जो सी दीवार है भाई, यहाँ भी कोई सीमेंट की कोनी, कोई सीमेंट की नहीं भाई साहब। यहाँ किस तरह का कौन सा मटेरियल तो इस्तेमाल कर रखी है, कौन सा तो बनाई गई है, कुकर बनाई है, मैं सारी की सारी तो हमने दिखावांगे। ऊपर चलांगे अब, ऊपर आ जाए, जिम का सामान भी दिखा दे।
हाँ।
ले भाई आ जाए, ये लोहा की ग्रिल मैं ले पैड़ी, ये टुकड़ी लग रही है नहीं, यहाँ भी लेंटर का ऊपर को नहीं लग रही भाई। पूरा पूरा मकान है। उरली साइड तो बराबर में दिखाइए, कोई सीमेंट का प्रयोग नहीं। लेकिन हमने को ना यार यू दिखने लग रहा सीमेंट सामेंट सारा सुद्धा है भाई। तो बात करांगे एक बार दिखा दिया, आ जाओ भाई। तो आप बाद में बात कराएं, पहले तो हमने बढ़िया बढ़िया दिखावांगे। देखो भाई जी लगा है, कितना बढ़िया सिस्टम है। ओहो व्यू भी बेरानी क्या का है। तो बिल्कुल ही शानदार चीज़ बना रखी है। एक भी कट्टा सीमेंट का इसका में इस्तेमाल नहीं होया है और किसी प्रकार की कोई रोड़ा बजरी कुछ नहीं है। सब कुछ पता नहीं कौन सा मटेरियल का इस्तेमाल कराया गया है। राम राम ताई, ठीक है, मकान बढ़िया है, सबता अलग बना रखा है ताई ने मकान। और यू भाई जय हो। और यू भाई एक रूम you है, ये देखो अलग है जो बिल्कुल ही अलग है यार। कुकर प्लांट करया है यू किस तरह का करया है।
ताई ते भी बात करांगे फिर आप, पहले उस भाई से बात कर लिया कि मैंने बोल पड़ी है ताई थोड़ा घना है। चल ए उराने आज उरली साइड आज देखिए कतोड़ तो ठीक आवा फोटो रह सही आवे हैं।
ठीक है भाई राम राम सारे भाई राम राम, और khas haryana देखने वाले सारे भाई ना प्यार भी राम राम।
राम राम भाई जी। बिल्कुल, अपना परिचय दे दो एक बार
भाई। मैं, मेरा नाम संदीप है, लेकिन प्यार से मेरे को जो घर का नाम है बंटी है, और मैं रहने वाला बहादुरगढ़ का हूँ।
अच्छा।
और पोल्यूशन से और पॉपुलेशन से परेशान होकर मैं एक फार्म हाउस टाइप मकान बनाना चाह रहा था, जो मेरे मन की इच्छा थी।
हम्म, हम्म।
और ये मकान जब मैंने बनाया उससे पहले मैं केरल विजिट किया था, केरल में मैंने देखा था, और फिर मेरा मन था कि मैं इस तरीके से मकान बनाऊंगा कि जिसमें प्रकृति को नुकसान ना हो।
बिल्कुल।
जो हम नॉर्मल मकान बनाते हैं उसमें करोड़ों लीटर पानी हम पानी बर्बाद कर देते हैं उसकी तराई करने के लिए, और जो पानी हमारा कभी रीयूज़ हो नहीं पाता और पीने लायक पानी होता है, उसको बचाने के लिए मैंने फिर इस तरीके से मकान बनाया, काफ़ी सर्च किया और एक बहुत बड़ा रिस्क भी लिया, क्योंकि मेरे जो रिलेटिव थे, मेरे जो परिवार वाले थे, नाराज़ भी थे कि तू क्या बना रहा है ऐसी चीज़ें, तो जो कभी तूने देखी भी नहीं, सुनी भी नहीं, लेकिन मैंने रिस्क लिया और मैंने बनाया और आज मैं यहाँ पर कामयाब हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म।
और बहुत से लोग मेरे से पूछते हैं, जानकारी लेते हैं, मिलने भी आते हैं, देखने आते हैं, दूर दूर से काफ़ी लोग आते हैं।
बिल्कुल, माम भी आए हैं देखने खातर।
हाँ बिल्कुल, आज जैसे आप आए हो वैसे और भी बहुत से लोग आते हैं हमसे मिलने के लिए परिवार के साथ, बल्कि उन्होंने डिसीजन लिया कि इन फ्यूचर वो ऐसे बनाएंगे इसको, इस तरीके से मकान बनाएंगे।
तो लोग इसकी जगह पे पिलर खड़ा करें ये आपने ऊपर की ते नीचे तक यू लोहा का है, लोग नहीं सोचते होंगे यार यू लोहा का है, इसमें जर लगेगा, यू घने दिन चल लगा कि नहीं चल लगा।
हाँ जी,
पहली बात तो लाइफ की बात हो है नहीं भाई, कितने साल चल लगा, तो वो कुकर है।
सही बात है, सही बात, बिल्कुल सही बात है। हाँ हाँ सही बात है। आप, आपका सवाल बिल्कुल ठीक है ये, क्योंकि सवाल आने वाला हर बंदा मेरे से पहले ही पूछता है कि लोहा तो गल जाएगा, तो उसका जवाब एक सीधा होता है कि आप लोहे को रेगुलर पेंट करते रहते हैं, यानी कि आप जो भी उसका पेंट उतरने वाला हो उसको आप पेंट कर दो, पानी से बचा के रखो, तो वो कभी गलता ही नहीं है।
हाँ हाँ। हम्म
लोहे की बहुत ज़्यादा लाइफ होती है, स्टील के बराबर तो मैं कहूँगा नहीं, लेकिन उसकी लाइफ बहुत ज़्यादा होती है अगर लोहे को आप बचा के रखते हो। आप देखो जो हमारे बिजली खंभे हैं उनके ऊपर लोहे के एंगल्स लगे होते हैं, उनको ना तो कोई पेंट करता गवर्नमेंट, ना कुछ करता, वो कई कई सालों तक, तीस तीस चालीस चालीस पचास पचास सालों तक ऐसे लगे रहते हैं, खराब नहीं होते वो।
हम्म हम्म हम्म।
लोहे के आप रेगुलर पेंट करते रहो, कभी भी खराब नहीं होगा।
तो इसमें जो दीवारें बनाई गई हैं वो कौन सा मटेरियल इस्तेमाल कराया गया है? क्योंकि दूसरे जो कैमरा में देखने लग रहे होंगे वो कहते होंगे यार ये तो सीमेंट की दीवार दिखने लग रही है, तो इसका में कौन सा है?
ये भाई मैं आपको बताना चाहूँ, हमारे इंडिया में दो कंपनियाँ हैं, एक एवरेस्ट कंपनी और बिरला कंपनी, जो इस प्रोडक्ट को बनाती है।
हम्म।
उनके प्लांट जो अभी तक केरल में थे, अब नया प्लांट एवरेस्ट कंपनी का रुड़की में लगा है, तो मैंने वहीं से माल मंगाया था। ये जो मटेरियल इसमें कभी भी दीमक नहीं लगता, ये वाटर प्रूफ होते हैं और ये वेदर प्रूफ भी होता है, टेम्परेचर भी कंट्रोल करते हैं और बहुत जल्दी कंस्ट्रक्शन होती है। मैं बता दूं आप सारे भाइयों को जो भी सुन रहे हैं कि ये कंस्ट्रक्शन हमारी मात्र सौ दिन में तैयार हो गई थी। सौ दिन में पूरा घर रहने लायक, मतलब जिसमें फर्न हमारा बिल्कुल बिल्कुल पूरे सौ दिन में फोर्टी डेज में हमारा ढांचा खड़ा हो गया था।
यानी कि पूरी कोठी जो सी है या, या सौ दिना में कंप्लीट हो गई थी।
उसके बाद जो टाइल्स का, पेंट का और अंदर जो पत्थर लगा है, लकड़ी का जो काम हुआ है, उसमें बाकी हमारा टाइम लगा था।
लकड़ी का है,
बाकी साठ दिन में, बाकी चालीस दिन में हमारा ढांचा बिल्कुल कंप्लीट हो गया था।
ओके। कईयां के दिमाग में आओ यार अच्छी तकड़ी आंधी आएगी तो ये सारा नहीं हल उल जाएगा, तो यह भी बात में होगी जरूर।
भाई देखो, अगर आंधी आ गई और उड़ गया और किसी खेत में जाके गिर गया तो उस खेत वाले तो पैसे दे देंगे, भाई वो खेत मारा, मारा मकान अड़ा आ गया। <laughs> वो मजाक की बात है भाई, इस पे लगभग तीस टन के आसपास वजन है अभी। और अगर हम, मैं मानता हूँ अगर एक गाड़ी होती है, अगर वो हज़ार किलो की गाड़ी है, कितनी तेज़ आंधी तूफान आ जाए तो वो भी नहीं हिल पाती। तो तीस टन को हिलाना पॉसिबल नहीं है। और उसके जो हमारे जो पाइप लगे हुए हैं, जो ये जो हमारी बेस है, ये हमने नीचे से फाउंडेशन अच्छी बना रखी है, मजबूत बना रखी है।
हम्म।
और उसके बाद मैं बताऊँ कि दो साल के बाद प्रोविज़न जो हमारा इसके ऊपर दो कमरे का हो रहा है, यानी कि डबल स्टोरी और बनेगा इसके ऊपर अभी, और बनेगा अभी उसी हिसाब से फाउंडेशन बनाई हुई है।
ओके। तो भूकंप रोधी आप बात करें।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जब भी भूकंप आता है, जो नॉर्मल मकान है उनमें दरार आ जाती है, लेकिन इस मकान में इतनी फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि वो अगर वो भूकंप आता है उसको झेल के ही वहीं पर स्थिर रहेगा, यूँ क्यों रहेगा बिल्कुल
बिल्कुल। और जो गर्मी सर्दी का प्रभाव की बात करा हाँ तो उसका क्या कुछ है सिस्टम?
भी। देखो, मैं वो पहले बताया कि दीवार जो है ना, दीवार के अंदर एक दो बोर्ड्स के बीच में एक मेटेरियल भरा जाता है जिसको जिप्सम के साथ मिक्स किया जाता है केमिकल को, उसके अंदर बबल्स बनते हैं और जब जिस भी चीज़ में एयर होती है, बबल्स होते हैं, तो वो टेम्परेचर को कंट्रोल करता है हमेशा। तो इसको इस तरीके से बना रखा है, दीवार इसकी कभी गर्म नहीं होती बिल्कुल भी, ना सर्दियों में ठंडी होती है। आप बिल्कुल अभी
तो ये तो फिर वो जो पुराने मकान होए करदे अपने, जो दादी ताई लिपे कर दी उस तरह, क्योंकि उनमें भी होए करदा भीतर ठंड होए करदी उनमें, और जाड्यां का टाइम पे भीतर गर्म होए करदा, तो वही हो जाएगा काम।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ बिल्कुल। और मैं एक और बात बता दूं कि भाई इस मकान को रीफैब्रिकेटेड हाउस कहते हैं। मतलब इसका मतलब ये होता है कि आप इस मकान को कभी भी तोड़ के दोबारा और दोबारा कहीं पर भी इसको लेके जा सकते हो। मतलब इसको निकाल के इसकी मटेरियल निकल सकता है आराम से, इसमें सेवेंटी परसेंट मटेरियल में रिटर्न मिल जाता है। जैसे हमारे दादाजी ने जो मकान बनाया, हमारे पिताजी उस मकान में नहीं रहे, उन्होंने अपना अलग बनाया। मेरे पिताजी ने जो बनाया आज उसमें नहीं रह रहे, मैंने अपने अलग मकान बनाया, तो मेरे बच्चे भी अलग बनाएंगे। तो उनके लिए एक एफडी मैं मानता हूँ इस बात को, क्योंकि जो मैंने आज लोहा लगाया, जो मेटल लगाया, उसकी कीमत आने वाले चालीस साल में वो कई गुना बढ़ जाएगी। जब तक उसको ये दोबारा रीयूज़ कर सकते हैं तो उनको जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बहुत कम पड़ने वाली है। ये एक तरह की एफडी उनकी।
तो विदेशों में आप देखे करते ऑस्ट्रेलिया वगैरह में या दूसरे विदेशों में अपने जैसे मकान बिल्कुल नहीं होते, जो नॉर्मल मकान हुए हैं, सीमेंट बहुत ज़्यादा या फिर और बहुत सिस्टम हुआ है, लेकिन ऐसे ऐसे ही मकान हुए हैं जो लकड़ी के हुए हैं या फिर और तरीका के हुए हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
तो ऑस्ट्रेलिया वाला कॉन्सेप्ट है।
हाँ, मुझे, मैं कभी आस्ट्रेलिया नहीं गया, मैं माफ़ी चाहूँगा। मेरे काफ़ी मित्र जो जानने वाले हैं आसपास के आते मेरे को कहते हैं कि भाई ये मकान वहाँ पर आस्ट्रेलिया में, यूएसए में भी अब बनने लग गए हैं, काफ़ी बनने लगे, न्यूजीलैंड में काफ़ी टाइम से बनने लकड़ियों के मकान।
हम्म।
तो बता रहे कि इस तरीके के मकान बनते हैं, लेकिन मैं नहीं देखा तो मेरे को शायद पता नहीं, लेकिन मैंने इंडिया में देखा तो मैंने केरल में देखा, वो मैं कॉन्सेप्ट यहाँ पर लेके आया। हाँ जी, हाँ जी।
ओके ओके। तो आसपास के लोग नहीं को नहीं कहते यार यू के कर लिया था ना, इसकी बेरानी के सांग सा कर लिया, बोलपन छेड़ लिया यू आपने।
<laughs> बोलपन तो देखो है मेरा, क्योंकि मैंने इतनी मतलब एक रिस्क लेके मैंने काम करा, लेकिन अब लोग समझ चुके हैं। जब मैं इस मकान में रहने लग गया तो उनको लगा कि अब ठीक है ना, इसमें कोई कहीं से भी कोई रिसाव होता है ना, इसमें कभी दीमक लगेगा ना, इसमें कोई पानी की समस्या होती है कभी भी। और ये दीवारों में ना, दीवारों में फिटिंग, पानी की फिटिंग भी अंदर ही इसके अंदर।
सेम की भी समस्या हुआ है और नहीं, सेम की समस्या हो जे है तो इनमें सेम वगैरह की।
नहीं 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 नहीं, इनमें सेम बिल्कुल नहीं आएगी। इसकी उसका रीज़न बताता हूँ, क्योंकि ज़मीन से मैंने सात आठ फुट ऊपर पहले मकान बना रखा है, इसमें ना तो ऊपर कोई कीड़ा काटता था, ना नमी की कोई दिक्कत है। हालांकि ये दीवारें ऑलरेडी हैं कि वाटर प्रूफ भी हैं और वेदर प्रूफ भी है, लेकिन उसके बावजूद भी हमने इसको स्पेस दिया ताकि हम नीचे पार्किंग का स्पेस बना सकें, हमारे बड़े बूढ़े को यहाँ तो उनके बैठने के लिए सिस्टम बना सके।
तो एक और है नहीं, क्योंकि उसमें आप कंपेयर करा तो अगर सीमेंट का या फिर रोड़ा बजरी का आप बना दे जिसमें सरिया वगैरह डाल कर बना दे तो उसका कॉस्ट कितना आंदा और इसमें कितना डिफरेंस आपने करे?
देखो, मैं अपनी लाइफ में मैंने पहला मकान बनाया, लेकिन मैंने उसके लिए थोड़ी आर एन डी करी थी। तो उसमें मैंने पाया था कि अगर हम नॉर्मल मकान बनवाते हैं तो सोलह सौ रुपये स्क्वायर फीट का कॉस्टिंग उसमें पड़ती है, यानी कि मेरा अट्ठाईस सौ स्क्वायर फीट है ये एरिया, तो उसमें लगभग पैंतालीस लाख के आसपास कॉस्टिंग पड़ती है।
हम्म
लेकिन इस मकान की मेरी अट्ठाईस से तीस लाख रुपये, जिसमें मेरा वुडन का सारा वर्क, मतलब किचन मॉडल, किचन वगैरह टोटल कंप्लीट में लगभग अट्ठाईस लाख रुपये मेरा खर्चा है और मेरा मकान तीन महीने मेरा कंप्लीट हो गया।
टोटल कंप्लीट हो गया है, टोटल कम
और नॉर्मल मकान बनाते हैं तो शायद आठ या नौ महीने के आसपास टाइम लग जाता है बिल्कुल बनाने में। और लेबर आपको पता है रोज़ रोज़ रेट बढ़ते जा रहे हैं, सीमेंट के, रेती के और कंक्रीट के, हर चीज़ के रेट बढ़ रहे हैं, सरिये की बढ़ रहे हैं। तो मेरा चालीस दिन में जो भी मेरा मटेरियल आना था मेरे को उसी रेट में मिल गया जिस टाइम मैंने पहले बुक किया था। मुझे मतलब
ताई और नन्यू को नहीं गया, अरे भाई हम दोनों मरेगा कदे रात ना हलन सी लायक जरे यू बेरा नहीं यू तीन पर खड़िया है।
ठीक बात है भाई, जो मेरी माता जी हैं वो आज अब मिलने हमसे मिलने भी आई हुई हैं, और वो जब वो पहली बार यहाँ पर आई थी वो काफ़ी डरी हुई थी कि भाई मेरे को डर लग रहा है इन सीढ़ियों से ऊपर चढ़ने में, यहाँ पर चलते हुए डर लग रहा है। लेकिन अब उनका डर निकल चुका है क्योंकि आ, उन्होंने मजबूती इस मकान की मतलब पता लग गया उसकी क्या मजबूती है।
बिल्कुल बिल्कुल, ताई तो बात करांगे आप कहते हैं ताई कुकर बनया यू छोरा न माननी को नहीं कुकर होया।
ठीक बात है, जो हमारे पुराने टाइम में कच्चे मकान बनते थे तो जब भी हम उसको दोबारा बनाते थे तो उसमें से ईंटें, कड़ी, टुकड़ी सब रीयूज हो जाती थी, इसलिए हमें ज़्यादा कॉस्टिंग नहीं पड़ती थी। लेकिन आज के टाइम में हम थोड़ा लेंटर की तरफ भागने लगे, कंक्रीट आरसीसी की तरफ चलने लगे, तो हमारी कॉस्टिंग इसलिए मकानों की ज़्यादा कॉस्टिंग बढ़ गई, नहीं तो हमारे ज़्यादा महंगे नहीं पड़ते। उसी कॉन्सेप्ट को लेके मैंने इसको मकान को बनाया ताकि एक तो नेचर बचा रहे, पानी का नुकसान ना हो, और सेकेंडली के ये रीयूज़ हो जाए दोबारा। मान लो तीस चालीस साल के बच्चे बनाएंगे कड़िया के, हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
हाँ, पहला पहला मकान बने करते, कड़ियाँ के बने करते, फटियाँ के बने करते, ऊपर पड़ोसियां दी बुला ले करते, अगर छत देनी है तो बाहर करके तगार सा और धूम मार दे उसकी छत का ऊपर, गला बेच गुलदाना बैंड दे कर दे, हो गया काम।
हाँ
और जब भी पढ़ना पड़े करता तो उसकी जो पुरानी ईंट है वह भी इस्तेमाल हो जाए करती, क्योंकि गारा में चिनाई हुई करती, वो खराब नहीं हुई करती, तो गारा में चिनाई हुई करती और ऊपर कड़ी काट होए करता तो वो भी हो जाए करता, छत ऊंची ठानी पड़ेगा तो कर दे।
सही बात है, सही बात है, बिल्कुल सही बात। देखो मैं एक बात बताना चाहूँगा, ग्यारह वाली चढ़ाई से तो हम थोड़े से, क्योंकि ना अब, अब थोड़ा कल्चर बदल चुका है, जनरेशन अग्नि आ चुकी है अगली, तो ग्यारह गोबर से थोड़ी मतलब दूरी बना ली हमने।
हाँ। हम्म।
वो थोड़ा गलत मेरे को भी लगता है, लेकिन आ, उसी कॉन्सेप्ट को मैं इस तरीके से चाह रहा था कि उसी को इस तरीके नई चीज़ में ला के उसको कन्वर्ट कर दे ताकि उसको हम दोबारा यूज़ कर सकें। तो इसीलिए फिर मैंने ये मकान इस तरीके से लाया।
नहीं, आप उसकी गलत नहीं कह सकते भाई, उन्हें में रह रहा ना बुढ़िया ने सौ सौ साल की उम्र, सौ सौ साल की उम्र काटी है डेली उनमें वह हमारी दादी ताई लिप्पे कर दी, चूल्हे लिप्पे कर दी, हारे लिप्पे कर दी, बिशाला लिप्पे कर दी, वह कीटाणु रहित होए करता, वो डेली का डेली सारा कुछ होए करता, कांदा ने लिप दे कर दी।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है।
सवेरे एक और है नहीं उनकी खासियत मैं बताऊंगा, सवेरे बलियोनी पूंज पहन जा पाछे उन्हें पछे तो कुआड़ा का पूंज दे कर दी, तो वो कुआड़ भी सौ सौ साल को नहीं खराब हो
हाँ, उस चिकनाहट कबाड़ों में चिकनाहट रहा करती, लकड़ी कभी खराब नहीं होती, लकड़ी के अंदर तेल होता है, जब वो तेल लकड़ी का खत्म हो जाता है तो वो खत्म हो जाती है बिल्कुल।
हाँ, तो फिर वह हाथ पूंछ दे कर दी न्यू है नहीं, क्योंकि भाई ये सब देखिए सबके घर में जनरल सी बात है, कहते कहते भाई तेरी दादी पूंजे, भाई ताली दादी भी पूंजे करती, माली तो पूंजे करती, मारे तो कुआड़ आज भी ठीक है, चलो कोई बात नहीं है।
हाँ सही बात है, ठीक बात।
पहला कॉन्सेप्ट बहुत बढ़िया था, ताई तभी पूछांगे, ताई भी रह गए।
ताई तो बतलावांगे ताई इन बालका ने के कुछ। राम राम ताई, ठीक होगी?
राम राम बेटा। हाँ ठीक हो बेटा।
जब यू बन के तैयार हो गया था फिर आप आए और आपने यू उन पर डंडिया सा पर खड़िया दिखा यू, तो आपने डर को नहीं लग गया?
हाँ। हाँ लग गया था एक बार तो।
के कहा आपने?
मैंने बोली अरे मैं तो हल है भाई कदे पढ़ना था।
<laughs> तो फिर ये मन खुल रहा है
<laughs> हाँ ये तो सही है। ये ना हालता कुछ ना ना डर लगता।
तो आपने न्यू भी कहा होगा अरे तेरे दादा ती बनाया नहीं सा, तेरे बाबू ने बनाया नहीं सा, हमने तो कोई देखा नहीं सा, अड़ोसी पड़ोसी तेरा बोलपन कुकर होया यू।
हाँ कही कही थी मैंने।
अच्छा
फिर बोला मैंने ना किसी देखा बनया।
अच्छा,
हाँ जब बनाया मैंने।
तो ईब आपने बढ़िया लगा है, सब तो अलग दिखा यू तो।
बढ़िया लगा बेटा सब तो अलग दिखा कदी बढ़िया।
अच्छा पेटा भर रहा है तो न्यू तो अच्छा लग गया भाई।
हाँ कति भर रहा है।
ताई ने शुरू में तो अजीबो गरीब सा रहे यू कदे गिरजे खामन खाई इन पर डंडिया सा खड़िया है लगा था नहीं, क्योंकि कोई भी चीज़ ताई नहीं हो है नहीं अपन न्यू लागे जावा है कदे या सिक्योर नहीं हो, इसमें सेफ्टी की कमी हो, या फिर बड़ कदी कदे यूं खामन खाई पतंग तो नहीं बना लिया, तो वो चीज़ें हो जाए हैं।
हाँ और बेटा सरों में तो लग गए था नहीं। हाँ। हाँ। हाँ और और हो जाए बेटा तो शुरू में तो लग गए डर इब तो सही।
आंटी मेरा भी और कोनी सलाह दे है कि यू बनाने लग रहे हैं। <laughs> ले पूछांगे।
ये तुमने देगा बेटा तुम भी बनाओ।
राम राम जी।
राम राम जी।
तो आपने भी शुरू में अजीब सा लग गया जब you concept शुरू कराया था भाई साहब ने, तो क्या कहा आपने?
हाँ जी, लगा था। कुछ नहीं बस नया ट्राई करना था कुछ।
अच्छा आप भी सहयोग में थी।
हाँ जी।
अच्छा तो आपने तो कोई ताई की डर डर लग गया चढ़ देना, नई जनरेशन थी, इंदी बेरा था कि ये इस तरह के कॉन्सेप्ट हो उसका है, तो ये बस सबसे यूनिक है।
नहीं। <laughs>
तो आपकी सल सखी सहेली भी कंदी होंगी, हाँ तारा तो घर जमा ही नहीं आ रहा भाई, तो आते हैं।
हाँ, देखने भी आते हैं आते हैं, डेली आते हैं।
ओके, चाह का खर्चा बढ़ गया अपना पहला तो
नहीं, कोई बात नहीं। <laughs> चलता रहता है।
चलता रहा। बाकी बतलान न लुगाई पाए जे हाँ अच्छी बात है, अपना बढ़िया टाइम पास हो जाए, लगाइए ना चाहिए कि और तो कि मैं काम नहीं आ पाने, घर की सफाई और अपना फिर उसके बाद में सेवा पानी। तो भाई मकान का बारे में जो अपनी राय है वो आप ज़रूर बताइयो और दूसरे के साथ में भी इस कॉन्सेप्ट की आप शेयर ज़रूर करियो भाई, क्योंकि भाई ने बहुत ही यूनिक चीज़ बनाई है। और बाकी बाद में जब ऊपर भी बना देंगे ना फिर भी दिखावांगे भाई you double स्टोरा हो गया है, तो फिर बाद में भी दिखावांगे। बिल्कुल खुला डुल्ला है, बिल्कुल अच्छा सा फील हो रहा है मामने भी, न्यू को नहीं कि भाई अजीब सा फील हो रहा हो, लेकिन आस्ट्रेलिया वाली फीलिंग आ रही है। आस्ट्रेलिया में इस तरह का मकान हुआ है। बाकी आस्ट्रेलिया में जब जावांगे तो ओड़ा के मकान और ओड़ा का कल्चर भी आपने ज़रूर दिखावांगे। फिलहाल इस वीडियो ने फिर कहूँ शेयर कर दियो, मिला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय जवान जय किसान।